गुहान गुहान गुहान। Naugachia में पहली बार आधुनिक तकनीक से बना एक खूबसूरत कॉफी शॉप एवं रेस्टोरेंट गुहान, गौशाला रोड, पोखर के सामने, Naugachia. वेज एवं नॉन वेज दोनों उपलब्ध है। ग्रैंड ओपनिंग 1 जनवरी 2021 से आपकी सेवा में। आइए, आपका स्वागत है। नमस्कार, मैं हूं निधि झा और आप देख रहे हैं GS news. आइए शुरुआत करते हैं बिहार की प्राइम टाइम खबरें। अपहरित कारोबारी भाइयों को खोजने में नौबतपुर पुलिस हुई फेल, आश्वासन से परिजन का उठा विश्वास। पटना में नौबतपुर से 8 दिसंबर से अपहरित कारोबारी भाइयों का अब तक पता नहीं चल पाया है। अपने आप को तेज तर्रार मानने वाली पटना पुलिस 25 दिनों के बाद भी नतीजे पर नहीं पहुंच सकी है। लिहाजा अब परिजनों का विश्वास पटना पुलिस से उठता जा रहा है। नौबतपुर पुलिस अब तक छोटे बदमाशों को पकड़कर तुर्रम खां बन रही थी, लेकिन जब बड़ा मामला सामने आया तो तेजी से हवा निकल गई। पुलिस की नाकामी से परिजन के ऊपर दुख का पहाड़ गिर चुका है। शराब पीकर उत्पात मचा रहे थे शराबी, पुलिस ने मौके से छोड़ा। भाजपा जिलाध्यक्ष ने वरीय अधिकारियों से की शिकायत। Naugachia के नया टोला में शराब पीकर उत्पात मचा रहे थे एक शराबी को पुलिस द्वारा हिरासत में लिए जाने के बाद छोड़ दिए जाने का मामला प्रकाश में आया है। इस संबंध में बताया जा रहा है कि भाजपा के जिलाध्यक्ष विनोद कुमार मंडल ने वरीय पदाधिकारियों से शिकायत करते हुए मामले में कार्रवाई करने की मांग की है। पटना में मिले कोरोना के 397 नए मरीज। बिहार में पॉजिटिव मरीजों की संख्या पहुंची 5162। बिहार में कोरोना संक्रमण की रफ्तार अब धीमी हो गई है, लेकिन इसके बावजूद भी हर रोज हजारों की संख्या में पॉजिटिव मरीज मिल रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग की ओर से ताजा अपडेट जारी की गई है। इस अपडेट के अनुसार कोरोना के 397 नए मरीज पाए गए हैं, जिसमें सबसे अधिक मरीजों की संख्या पटना जिले से आ रही है, जहां कोरोना के 219 नए मरीज पाए गए हैं। तबादले के बाद एक ही स्थान पर जमे पुलिसकर्मियों पर होगी कार्रवाई, डीजीपी ने सभी जिले के एसपी को दिया निर्देश। बिहार के पुलिसकर्मियों को अब सतर्क होने की जरूरत है। राज्य के डीजीपी एसके सिंघल ने सभी जिलों के एसपी और एसएसपी को सख्त निर्देश दिया है कि वैसे पुलिसकर्मियों पर कार्रवाई की जाएगी जो तबादले के बावजूद पुराने स्थान पर जमे हुए हैं। पटना में कोरोना वैक्सीन का डेमो ड्राई रन शुरू, मंगल पांडे बोले हमारी तैयारी पूरी है। राजधानी पटना में आज 3 सेंटरों पर कोरोना वैक्सीन का डेमो रन चल रहा है। शास्त्री नगर शहरी स्वास्थ्य केंद्र, फुलवारी पीएचसी और दानापुर अनुमंडल हॉस्पिटल में डेमो किया जा रहा है। बिहार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे फुलवारी शरीफ सेंटर पर पहुंचे और वहां उन्होंने ड्राई रन के बारे में जानकारी ली।
नए साल में काली कमाई वाले अधिकारी रडार पर, जीरो टॉलरेंस को मजबूत बनाएगी नीतीश सरकार। बिहार में खराब कानून व्यवस्था और शराब माफिया के समानांतर साम्राज्य के कारण नीतीश सरकार परेशान है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार खुद नई सरकार के गठन के बाद अपराध नियंत्रण को लेकर कई बार बैठक कर चुके हैं, लेकिन नई पारी में शुरुआती महीनों में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को जो फीडबैक मिला है वह बेहद चौंकाने वाला है। सरकार के पास मौजूद इनपुट के मुताबिक शराब से लेकर भू माफिया और अन्य तरह के अपराधियों के साथ साठगांठ पर बिहार में अधिकारियों के अटूट संपत्ति अर्जित की है। 5 जनवरी को स्थगित होगा डिप्टी सीएम तारकिशोर प्रसाद का जनता दल दरबार कार्यक्रम, जल जीवन हरियाली की बैठक में होंगे शामिल। हर मंगलवार को पटना में देश रत्न मार्ग स्थित कार्यक्रम में आयोजित होने वाला जनता के दरबार में उप मुख्यमंत्री कार्यक्रम आगामी 5 जनवरी को स्थगित रहेगा। बताया जा रहा है कि 5 जनवरी को मुख्यमंत्री की महत्वाकांक्षी योजना जल जीवन हरियाली से संबंधित आवश्यक बैठक बुलाई गई है, इसलिए उप मुख्यमंत्री के कार्यक्रम को स्थगित कर दिया जाएगा। पटना में अपराधियों ने की युवक की पीट पीट कर हत्या, जांच में जुटी पुलिस। पटना में अपराधी बेखौफ होकर आपराधिक घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं। ऐसी घटनाओं को अंजाम देकर अपराधी पुलिस को खुलेआम चुनौती दे रहे हैं। ऐसा ही एक मामला पटना सिटी के दीदारगंज थाना क्षेत्र से सामने आया है, जहां निजामपुर रेलवे लाइन के पास से एक अज्ञात युवक का शव बरामद किया गया है। गया में असामाजिक तत्वों ने खलिहान में लगाई आग, 3 लाख रुपए की फसल जलकर राख। खलिहान तक फसल को लाने के लिए किसानों को कड़ी मेहनत का सामना करना पड़ता है, जिसके बाद यह समय आता है, लेकिन असामाजिक तत्व उनकी किए कराए मेहनत पर पानी फेर देते नजर आ रहे हैं। ऐसा ही एक मामला गया जिले के मैगनार थाना क्षेत्र से सामने आया है, जहां खलिहान में ही असामाजिक तत्वों के आदमी ने आग लगा दी है। नॉनवेज पसंद करने वालों के लिए खुशखबरी, अब चंपारण मीट का स्वाद नवगछिया के सुंदरम अहुना मटन में, जहां चिकन स्टू 50 रुपए, मटन स्टू 65 रुपए, चिकन सेक लेग पीस 100 रुपए और तो और चिकन थाली मात्र 150 रुपए एवं मटन थाली 195 रुपए में उपलब्ध है। स्वाद के लिए अवश्य पधारें। सुंदरम अहुना मटन, राजेंद्र कॉलोनी मोड़, Naugachia. फ्री होम डिलीवरी के लिए उपलब्ध है। संपर्क करें 8603493747। अब एक फोन घुमाओ, घर पर सामान पाओ। अब बाजार जाकर ही राशन खरीदने की क्या है जरूरत, जब ओई मार्ट है आपके लिए तैयार। ओई मार्ट के मोबाइल ऐप या वेबसाइट से करें बाजार मूल्य पर खुलकर खरीदारी, पाएं होम डिलीवरी। ओई मार्ट के मोबाइल ऐप के सीधे व्हाट्सएप से करें संपर्क, सामान का लिस्ट या फोटो खींचकर भेजें, कराएं बुकिंग। संपर्क करें 8340371787, 7325052437।